पंजाब के बटिंडा में आज एक ऐसा मामला सामने आया है जहां पर एक मुर्गे की जान बचाने के लिए उसे सुरक्षा मुहया कराई गई इतना ही नहीं तीन लोगों के खिलाफ मामला भी दर्च किया गया दरसल ये मामला पशो कुरूरता से जुड़ा हुआ है यहां पर एक मुर्गा लड़ाई आयोजीत की गई थी वहां पुलिस ने पहुँच कर मुर्गे की जान बचाई साथ ही इस लड़ाई में घायल मुर्गे को अस्पताल पहुचाया गया और उन्हें सुरक्षा दी गई इस मामले में कोट कचेरे की नौबत तक आ सकती थी फिलहाल मुर्गे को अब पुलिस कोट पे पेश नहीं करेगी बतारे इस मामले में तीन आरोपियों के खिलाफ मामला भी दर्च कर लिया गया है इस मामले की जानकारी पुलिस अधिकारे निर्मल सिंग्ने दी है उन्होंने बताया कि बटिंडा के बलुआना गाउ में मुर्गे की लड़ाई कायोजन किया गया था मुर्गा लड़ाई में लगबग 200 लोग शामिल थे इस घटना के बारे में जानकारी मिली तब पुलिस घटना इससल पर पहुँची पुलिस के पहुँचते ही सबी लोग भाग गए पर पुलिस को वहाँ दो मुर्गे और एक व्यक्ती मिला फिलहार पुलिस ने तीन आरोपियों के खिलाफ मामला दरच किया है और आगे की कारवाई में जुट गई है